हाई गाईज वावकूम बैक आपका अपने चानल पे बहुत ही ज़्या स्वागत है आप सभी को पता होगा कि 10th of June आने वाली है और 10th of June को Apple रिलीस करेगा अपना iOS 18 का बीटा अपडेट तो iOS 18 के कुछ फीचर अपल ने कनफर्म कर दी गये हैं उनके बारे में हम आपको बतान चेंजर चेंजर आने वाले हैं AI का यूज करने वाला है Apple आपके iPhone की सीरी जो है वो टोली चेंज होने वाली है तो सबसे पहले हम जंप करते हैं अपने Safari ब्राउजर में और जैसे यहां पर टाइप करोगे Apple.com तो यहां पर आपको Apple ने जो कंफर्म किये हैं फीचर की जो बारे में डीटेल में ब्रीफ में Apple ने यहां पर लिखा हुआ है उनके बारे में पड़ सकते हो तो सबसे पहले फीचर आता है आई ट्रैकिंग का आप अपने iPhone और iPad को आई ट्रैकिंग से ट्रैक कर सकते हो यूज कर सकते हो जो जेस्चर आप अपने फिंगर से परफॉर्म क यहां पर आप देख सकते हो इस वीडियो में कुछ इस तरीके का जो फीचर होने वाला है आइस के साथ यह यूज होने वाला है फीचर तो यहां पर आप देख सकते हो आइस के साथ ट्रैक करके आप अपने iPad और iPhone को यूज कर पाओगे तो यह जो टेकनोलोजी है वो आपको काफी जदा फाइदमंथ होने वाली है iOS 18 की अपडेट में काफी बड़िया-बड़िया फीचर होने वाले हैं इस अपडेट में तो यहां पर आड़ करा गया है फीचर Music Haptics का तो music में haptics को add करा गया है इसका मतलब यह है कि जिन users को कोई भी अवास सुनाई नहीं देती है या उनके कान वगरा में कोई problem है तो वो भी अब music का मजा ले पाएंगे simply haptics के feature को use करके तो यह जो logo आपको देखने को मल रहा है यहां पर यह जो logo है इसका मतलब यह है कि आपके music में आपको haptics देखने को मल रहे हैं तो music में haptics जो हैं वो काफी ज़दा useful रहने वाले हैं और भी बड़िया experience आपको देखने को मलेगा आपके music की application में उसके लिए आपके पास इसकी subscription होनी काफी ज़दा important है वरना यह जो features हैं haptics के वो आपके iphone में काम नहीं करने वाले हैं तो बिना subscription के यह features जो हैं जो आपको music app में देखने को मलेंगे वो काम नहीं करेंगे उसके बाद यहां पर चलते हैं अपने और features की और तो यहां पर देख सकते हो setup vocal shortcut तो आप अपने vocal के shortcut को setup कर सकते हो जैसे की say ringing on last time तो इस तरीके से आपको यह shortcuts create करने का option आपका device देखा और आप अपने iPhone की CD को use करके इन vocal के shortcuts को run कर सकते हो और अपने iPhone में इन shortcuts को use कर पाओगे ताकि यहां पर आप देख सकते हो CD can understand to launch shortcuts completely complex task तो इस तरीके के आपका जो iPhone है उसमें CD जो है वो आपके इन shortcuts को easily perform कर सेगी so guys next जो feature है वो है motion sickness को दूर करने का तो guys यहां पर आप देख सकते हो vehicle motion cues can help reduce motion sickness तो यह जो feature है काफी ज़्यादा useful रहने वाला है क्योंकि जब भी हम कहीं travel करते हैं bus में उस time के उपर बहुत से ऐसे होते हैं users जो की जिनको wanting आती है यह उनको ठीक तरीके से feel नहीं होता है जैसे यहां पर यह feature enable करोगे तो यहां पर आपको black dots देखने को मढ़ रहे हैं जैस आपको ऊपर की ओर जाते हुए दिखाई देंगे इस तरीके से यह जो feature है काफी ज़्यादा helpful रहने वाला है day-to-day routine में अगर आप travel करते हो उस time के उपर यह feature जो है vehicles के लिए काफी ज़्यादा useful रहेगा vehicle motion cues को help करेगा reduce करने में motion sickness को अगला जो feature है वो है आपके carplay में voice control का और more accessibility update तो और भी काफी updates आने वाले हैं आपके carplay में और यहां पर voice control का feature जो है वो carplay में add कर दिया गया है iOS 18 के आने वाले update में और भी बहुत से features apple introduce करने वाला है iOS 18 के update में जैसे कि हम अपनी applications को कहीं पर भी move कर पाएंगे iOS 18 के update में और साथ में आपके iPhone की जो Siri है उसको और जब जदा AI से related यहां पर combine करके काफी जदा powerful बनाया गया है और बहुत से नहीं features आने वाले है iOS 18 के update में उनके लिए आपको अपने चैनल को subscribe करना पड़ेगा ताकि जब भी Apple iOS 18 के नए latest update को release करे और आपको अपने चैनल पे वो वीडियो देखने को मल जाए जो कि आप चाह कि अ झाल झाल